नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे यदि आप बैंक ऑफ इंडिया के mobile banking का user id भूल गए तो आप उसको दोबारा से कैसे बना सकते हैं या फिर किस प्रकार से इसका user id बनाया जाता है। अभी आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहे। चलिए चलते हैं इसके ऑफिशियल mobile banking में, जहां से कि आपको अपना user id बनाने का ऑप्शन मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, हम बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिशियल mobile app को ओपन कर लिए। जब आप इसको ओपन किए तो आपके सामने भी इसी प्रकार से इंटरफेस मिलेगा। उसके बाद यदि आप इसका user id भूल गए होंगे तो आप उसको दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं या फिर न्यू बना तो आप न्यू भी बना सकते हैं। कैसे बनेगा चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। देखिए इसके लिए इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा forget user id. आप देखोगे यदि आप भूल गए तो आप उसको दोबारा से प्राप्त करने के लिए आपको इसी के ऊपर फिर क्लिक करना होगा forget user id के ऊपर। जैसे आप यहाँ से forget user id के ऊपर यहाँ से क्लिक कीजिएगा, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। ऑटोमेटिक ओटीपी भी फिलअप हो चुका है आपके अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा। उसके बाद यहाँ से आपको वैलिडेट के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ से वैलिडेट के ऊपर क्लिक कीजिए, देखिए आपका user id यहाँ लिखा हुआ देखने के लिए मिलेगा। आप स्पष्ट तौर पे देखोगे, आप जो भी अपना user id बनाओगे तो आप इस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू लॉगिन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। मेरा ये फिलहाल user id बना हुआ है mobile banking में, बैंक ऑफ इंडिया का जो मेरा mobile banking है। इस प्रकार से आप अपना user id प्राप्त कर सकते हैं यदि आप भूल गए हैं तो। फॉरगेट के ऊपर क्लिक करने के बाद उसके बाद यदि आप अपना login pin भी भूल गए हैं तो loging pin प्राप्त करने के लिए आपको फिर से ऑप्शन मिलेगा forget login pin का। फिर आपको इसी के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक किया तो फिर से आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा, ऑटोमेटिक ओटीपी फिर से फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर लेना होगा। फिर से जैसे वेरीफाई के ऊपर क्लिक किया देखिए आपको loging pin बनाने का ऑप्शन मिलेगा। देखिए बोल रहा है इंटर न्यू loging pin. जो भी आप अपना loging pin रखना चाहते हैं आप यहाँ से बना लीजिएगा। आपको loging pin छः अक्षर का बनना होगा। आप जे आप जो भी अपना बनाना चाहते हैं छः डिजिट का बना लीजिएगा, लेकिन आप इस प्रकार से नहीं बना सकते। कुछ आपको इंट्रिकेशन यहाँ पढ़ने के लिए मिलेगा। जैसे कि देखिए आप जीरो वन वन ये नहीं बना सकते, या फिर टू वन नाइन टू आप इस प्रकार से नहीं बना सकते हैं, या फिर देखिए one two three seven double five, अर्थात आप सेम संख्या को दो बार इंटर नहीं कर सकते हैं। उसके बाद लगातार आप one two three four five six नहीं बना सकते, या फिर अंतिम से भी नहीं सिक्स फाइव टू थ्री फोर इस प्रकार से भी नहीं बना सकते, या फिर लगातार आप सेम संख्या जैसे कि two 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 आप ये भी नहीं बना सकते। आपको कुछ अलग अलग संख्या बना लगा, जैसे कि पैंतालीस, पचहत्तर, पचासी, आप कुछ इस प्रकार से बना सकते हैं अलग अलग नंबर के साथ। चलिए आपको बना करके हम दिखा देते हैं।
तो हम यहाँ से अपना एम पिन डाल दिया। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, फिर आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसा आप यहाँ से सबमिट के ऊपर क्लिक करके बोल रहा है login pin has set successful, अर्थात अब लॉगिन पिन बन गया। उसके बाद यहाँ से आपको ओके के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप ओके के ऊपर क्लिक कीजिएगा आपको वही यूजर आईडी इसमें फिलअप करना होगा जो कि आप अभी निकालेंगे, उसको आप कहीं कॉपी पे लिख लीजिएगा या, या फिर यहाँ आप अपना मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं या फिर अपना कस्टमर आईडी भी आपने पासबुक से दे करके डाल सकते हो। उसके बाद जो भी आपने लॉगिन पिन बनाए आपको यहाँ डालना होगा। चलिए इसमें लॉगिन करके दिखाता अपना यूजर आईडी और लॉगिन पिन डाल करके। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं हम अपना यूजर आईडी और लॉगिन पिन डाल दिया। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का। जैसे आप यहाँ से लॉगिन के ऊपर क्लिक कीजिएगा उसके बाद यहाँ से आपको फिर से अलाउ के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ से अलाउ के ऊपर क्लिक कीजिए तो आप इसमें सक्सेसफुल लॉगिन हो जाएगा। तो आप ये देखोगे ये लॉगिन के लिए प्रोसीड हो चुका है। उसके बाद हम इसमें लॉगिन भी हो गए। तो आप इस प्रकार से अपना भूलने के बाद यूजर आईडी और एम पिन को चेंज कर सकते हैं, बना सकते हैं। उसके बाद इसमें लॉगिन कर सकते हैं यदि आपका अकाउंट बैंक ऑफ इंडिया में है तो। जैसा कि अभी आपने देखा आप इस प्रकार से बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिशियल मोबाइल बैंकिंग का यूजर आईडी और पासवर्ड घर बैठे बना सकते हैं। यदि आप उसको भूल गए तो या फिर न्यू बना तो आप न्यू भी बना सकते हैं। आप इसका एक्टिवेशन कैसे कीजिएगा मोबाइल बैंकिंग का, तो हम इसके ऊपर ऑलरेडी एक डिटेल पूर्वक वीडियो किए हुए, आपको उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप उस वीडियो को जाकर के देख लीजिएगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मन में कोई कन्फ्यूजन या फिर कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. धन्यवाद।